चलिए सर, अब एक बात जीवन में याद रखिएगा कि जब भी कैलकुलेशन से हम नीचे से ऊपर जाएँगे ना, तो जो चीजें हम प्लस किया करते थे वो माइनस हो जाता है, और जो चीजें माइनस किया करते थे वो क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। कहानी उल्टी हो जाती है, सिंपल सी बात है। और इसमें कोई ट्रिक और कोई लॉजिक नहीं है, बहुत सीधी सी बात ही है ये तो। आप सबसे पहले प्राइम कॉस्ट दे रखा है तो प्राइम कॉस्ट की एक लाइन डाल लीजिए सर। ये लीजिए, प्राइम कॉस्ट दे दिया सवाल ने, प्राइम कॉस्ट दे दिया सवाल ने। सर कितने है प्राइम कॉस्ट? सर एक लाख रुपए, एक लाख का प्राइम कॉस्ट है सर, ये लीजिए। इसके बाद सर डायरेक्ट वेजेस देता है, लिख देते हैं ना यहीं पे डायरेक्ट वेजेस। सबसे पहले रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल भी है क्या, एक्सपेंस ऑन परचेज दे रखा है तो परचेज लिखिए, परचेज ले रखा है, कितना है हमारा, अच्छा वो एक्सपेंस है, चलिए एक्सपेंस यहां लिख लेते हैं, ऑन परचेज कितने का है, पांच हजार है, पांच हजार है, इसको सही से लिख देते हैं, पांच हजार। इसके बाद क्या दे रखा है हमें, नहीं मैं ओपनिंग से चल रहा था ना, opening stock plus opening stock minus closing stock दस हजार और पंद्रह हजार, तो ये आता है हमारा, और वो भी माइनस का। चलिए सर एक्सपेंस भी ले लिया, डायरेक्ट वेजेस यहीं आ जाएगा, डायरेक्ट वेजेस, डायरेक्ट वेजेस कितना है, पचास हजार। सवाल कहता है compute the raw material purchase, इसका मतलब देखो यहां पे कि सिर्फ और सिर्फ यही मिसिंग है, इस पूरे कहानी में यही मिसिंग, मिसिंग है, तो नीचे से ऊपर चले जाते हैं। तो अगर हम इससे ऊपर जाएंगे तो जो प्लस कर, जो प्लस का सिंबल है माइनस होगा, क्योंकि हम नीचे प्लस करते हुए उतरे थे। तो सबसे पहले ये माइनस हो जाएगा पिचानवे, और ये माइनस हो जाएगा पैंतालीस, और ये प्लस हो जाएगा, तो जवाब हमें मिल गया। कितने रुपए आ गए हमारे, पचास हजार रुपए आ गए। बच्चों ने जवाब दे भी दिया था ऑलमोस्ट, सर आंसर आया है पचास हजार रुपए, बिल्कुल करेक्ट। समझ में आ रहा है? चलिए और भी एक सवाल आपके लिए, ठीक है। machine hour rate है, प्रोडक्शन है, और ये भी कुछ कुछ आसान आसान सा सवाल है, करते हैं आपके लिए। हाँ जितने भी सवाल होंगे ना छोटे छोटे थोड़े से, देखो मेरा काम है कि आपको सारा करा देना, सारे टाइप के क्वेश्चन करा देना, बाकी आप जितने मर्जी क्वेश्चन करो उसमें रुकना नहीं चाहिए, ऐसा लगे कि इस टाइप का क्वेश्चन हमने किया हुआ है। इसलिए मैंने बड़े छांट छांट के सारे क्वेश्चन जो थे ना, और ऐसा नहीं कि मैं किताब के सारे क्वेश्चन करा रहा हूं आपको, मैं प्रैक्टिकल हो चाहे आपके बुक के एग्जाम्पल हो, उसमें से जो मेन मेन सवाल थे वो निकाल के मैं करवा रहा हूं आपको, और जो सिमिलर टाइप के क्वेश्चन थे वो करवाने की जरूरत है नहीं, वो तो टाइम सिर्फ वो आप किताब में से खुद करेंगे, ठीक है ना। तो sir prepare cost sheet from the following, ठीक है सर, यहां तो बोल ही दिया cost sheet, तो सबसे पहले क्या लिख लेते हैं हम, प्राइम कॉस्ट सबसे पहले लिख लेते हैं, प्राइम कॉस्ट। इसके बाद क्या आता है, डब्ल्यू आई पी है क्या, नहीं है, तो फैक्ट्री कॉस्ट, फैक्ट्री कॉस्ट। इसके बाद क्या आएगा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, अच्छा फिनिश गुड्स है ही नहीं, तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, क्योंकि फिनिश गुड्स भी इसमें। इसके बाद क्या आएगा सर, कॉस्ट ऑफ सेल्स, और लास्ट फाइनल सेल्स। तो आपको एक आइडिया हो गया होगा कि हम किस तरीके से एक स्टेप को अगर आगे नहीं दे रखा हो, क्वेश्चन पढ़ने के बाद पता चल जाएगा, तो किस तरीके से आपको स्किप करना है, ये भी एक आपको आना चाहिए। इसके सर नंबर तो नहीं कटेंगे, कोई नंबर नहीं कटेंगे, जब है ही नहीं तो क्या करेंगे। बच्चे थोड़े से जब ज़्यादा पढ़ने लग जाते हैं तो बहमी किस्म के हो जाते हैं, क्योंकि डर लगता है ये करेंगे तो ये नहीं कटेगा, ऐसे लिखेंगे तो ऐसे नहीं कटेगा, ऐसा कुछ नहीं है जी, सवाल सही होना चाहिए बस। रॉ मटेरियल कितने का खरीदा सर रॉ मटेरियल, पंद्रह हजार। डायरेक्ट लेबर कितने का, नौ हजार। मशीन आवर और machine hour rate फैक्ट्री में चलेगा, कहता है भैया हमारा फैक्ट्री ओवरहेड लिख दूं यहां, कहता है मशीन जो चलेगा ना वो 900 घंटे चलेंगे, मैंने ओके। बोलता है दिहाड़ी लगेगी एक घंटे के पांच रुपए, मैंने कोई बात नहीं, आपको मिलेंगे कितने, समझे ये बात। प्रोडक्शन कहता है सत्रह एक सौ यूनिट करेंगे, ठीक है सर, सत्रह हजार एक सौ यूनिट। आगे कहता है सेल्स हमने सोलह हजार यूनिट किया, गड़बड़ हो गई।
कितने यूनिट बेचे? तो यहाँ पे क्या बचा? कितने? 1100 और हमने इसको क्या डाल दिया सीधा? Good sold. Cost of good sold से पहले हमारे पास क्या आएगा? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आएगा। समझ में आ रहा है आपको? तो मैं लिख लेता हूँ फैक्ट्री के बाद कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड के बाद, क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक ही आएगा। एडमिन है क्या? Selling and price, selling and overhead, office overhead है बिल्कुल। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ। चलो कैसे एडजस्ट करें, कोई बात नहीं, एडजस्ट कर लेंगे। इसको उठा के ले गए ऊपर, यानी सर यहाँ पे फैक्ट्री के बाद क्या आता है हमारा? कॉस्ट ऑफ, यानी लास्ट कॉन्सेप्ट करने के बाद कम से कम इतना तो हमें समझ आया कि भैया क्लोजिंग स्टॉक भी निकाल सकते हैं हम, ठीक है। सर यहाँ कहता है सर कि सेलिंग एंड ओवरहेड कितना है हमारा, कहता है ट्वेंटी परसेंट सेलिंग ओवरहेड है, twenty percent of work cost. Work cost का मतलब सर फैक्ट्री कॉस्ट का एक और नया नाम है, फैक्ट्री कॉस्ट का ही एक और नया नाम है। क्या नाम है फैक्ट्री कॉस्ट का? एक वर्क कॉस्ट, याद रखना है। कहता है जितना भी आएगा उसका ट्वेंटी परसेंट ये होगा। तो सर पहले ये निकाल लेना, चौबीस, चौबीस और पैंतालीस हजार गलती से कर दिया है, ये है सर पैंतालीस सौ, तो चौबीस इसमें जोड़ दोगे तो अट्ठाईस। कहता है कि ऑफिस का जो खर्चा है, कहता है जो ऑफिस का जो खर्चा है, ओवरहेड जो है वो इसका बीस परसेंट है, तो कितना होगा बीस परसेंट? सत्रह, सत्तावन सौ, सत्तावन सौ। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ जाएगा कितने? चौंतीस हजार दो सौ। आपको पता है सर क्लोजिंग स्टॉक कितने हैं, आपको पता है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन क्या है, है ना, चौंतीस हजार। आपको पता है प्रोडक्शन यूनिट कितने हैं, कितने हैं प्रोडक्शन यूनिट? सत्रह हजार एक सौ। क्वेश्चन खुद चिल्ला चिल्ला के कह रहा है ये सत्रह एक सौ। अब आपको देखो पिछले वाले सवाल जो हमने अभी प्रैक्टिस में किया था, क्या यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक का आप यूनिट तो निकालने में कामयाब हो गए सर? क्लोजिंग स्टॉक का जो यूनिट होगा वो यूनिट तो होगा कितना सर? ग्यारह सौ। लेकिन ये कितने से मल्टीप्लाई करें कैसे पता चलेगा? पहले हमें सीपीयू निकालना पड़ेगा, यानी cost per unit. Cost per unit कैसे निकलेगा? चौंतीस दो सौ और डिवाइडेड बाय सत्रह एक सौ, दैट इज टू रुपीज। तो यहाँ टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा बाईस सौ। वो भी किसमें सर? नेगेटिव में, क्योंकि ये क्या है? क्लोजिंग है। तो माइनस करेंगे जैसे ही बाईस सौ तो आ जाएगा बत्तीस हजार। अब आगे देखते हैं, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस कहता है पचास पैसे, तो सर सेलिंग कोई बात नहीं सर, पचास पैसे कितने यूनिट बेचे हैं, सवाल खुद ही चिल्ला के कह रहा है सोलह हजार, तो कितने हो गए आठ हजार, कितने हो गए ये चालीस हजार। कहता है लो भाई मैंने बेच दिया चार रुपए पर यूनिट के हिसाब से, अच्छा ये भी हमसे निकलवाओगे, तो यानी सोलह हजार गुणा में चार, तो कितने का बेचा अड़सठ हजार, तो बीच का डिफरेंस क्या आएगा प्रॉफिट, कितने का आ गया प्रॉफिट अट्ठ, हाँ तो चौसठ ही तो, अच्छा सिक्सटी फोर होगा, मैंने अड़सठ लिख दिया, सिक्सटी फोर, तो ये लीजिए। तो एक इस प्रकार का सवाल हो सकता है। तो देखो जिसको अगर वो वाला कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर ना, कौन से वाला सर, आ, वो वाला closing stock opening stock per unit, ये कर ही नहीं सकता वो सवाल, वो परेशान रहेगा कैसे कर दिया इतना सारा बड़ा कुछ, बहुत कुछ निकाल लिया इसने तो। तो यहाँ पे ये कमाल था। बच्चों का जवाब आया चौबीस हजार, तो मैंने अट्ठाईस लिख दिया था, तो जवाब सही है चौबीस हजार, ये भी बदलेगा है ना, तो चौबीस हजार ठीक है। इसमें ये भी मजेदार क्वेश्चन। तो अब देखो क्या चीजें सीखा हमने इस, इस वाले सवाल में, क्या सीखा हमने कि कई बार आपको किसी हेड का एक्सपेंस, चाहे आपका सेलिंग हो एडमिन हो, वो पिछले वाले हेड पे डिपेंड कर सकता है, जैसे कि यहाँ पे था। और दूसरा क्लोजिंग स्टॉक चाहे प्रोडक्शन कुछ भी निकालने को आ सकता है। मजा तब आ जाता जब यहाँ पे क्वेश्चन में ना प्रोडक्शन भी नहीं देता, उसके जगह पे सेलिंग का यूनिट दे देता, तो हमें क्या निकालना पड़ता फिर प्रोडक्शन यूनिट तो दे ही रखा था। अब मैं मान लो मैं कह दूं कि मैं प्रोडक्शन का यूनिट नहीं देता हूं, तब भी मैं निकाल सकता हूं सर, बस मुझे क्या दे दो आप क्लोजिंग का यूनिट दे दो, तब भी मेरा निकाला जा सकता है। चलिए किसी को कोई डाउट? अगला सवाल कौन सा है देखते हैं अगली क्लास में, बाकी मैं इसका आंसर करूंगा। एक ये सवाल है आपके होमवर्क के लिए, इसके अंदर भी ध्यान से करिएगा, twenty percent of work cost लिखा हुआ है, मेरे ख्याल सेम सवाल रिपीट हो गया ये तो, हाँ है ना, तो ये तो नहीं है भाई, ये तो नहीं है जी, सेम सवाल रिपीट हो गया, वही हो गया रिपीट, ध्यान नहीं दिया मैंने। ये सवाल क्या कहता है आठ। चलिए एक ये सवाल होमवर्क में रहेगा, आप नोट कर लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर एट है, होमवर्क में मैं देने जा रहा हूं। क्वेश्चन नंबर नाइन भी होमवर्क रहेगा, इसके अंदर देखिएगा मजे की बात है, यहाँ पे कुछ है दिक्कत, 160% ऑफ फैक्ट्री यानी 100 से भी ऊपर चला गया ये तो। और क्वेश्चन नंबर दस भी आपका होमवर्क में रहने वाला है। और, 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 और ग्यारह भी होमवर्क में है। ग्यारह तो अभी कर लिया था शायद, कर लिया था, अमाउंट चेंज कर दिया ना, तो ये तो होमवर्क में हो ही गया ना। बारह ये मैं करा दूंगा, तेरह ये भी मैं करा दूंगा अगली क्लास में, चौदह ये होमवर्क में है, ये तो सिर्फ भरना है आपको, फिल करना है, नहीं हुआ तो मैं कराऊंगा। मैं बाकी लिख रहा हूं, ये शीट कल आपको मिल जाएगी सभी को। पंद्रह और ये लास्ट क्वेश्चन है, और लास्ट क्वेश्चन का मतलब मुश्किल थोड़ी होता है, ये भी होमवर्क में है। यानी अगली क्लास में चैप्टर खत्म, अगली क्लास में ये वाला चैप्टर आपका हो जाएगा खत्म। महेश्वरी मित्तल विच एडिशन, इसमें एडिशन नहीं है, बस ले लीजिए जो भी पिछले साल का भी चल जाएगा और इस दिस ईयर का भी चल जाएगा, क्योंकि इसमें कोई बदलाव आया नहीं आपके सिलेबस में। लेकिन हाँ, तीन चार साल पहले का लीजिएगा तो प्रॉब्लम आ जाएगा। यानी अगली क्लास में सर हम ये चैप्टर को क्या करने वाले खत्म, और जिसके जो भी डाउट है सारे डाउट बोर्ड पे मैं एक एक करके सॉल्व करने वाला हूं इसके। अब डाउट ले लेते हैं बच्चों के।